तो हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी का हम स्वागत करते हैं अपने आज के इस वीडियो में। जी हाँ, आज इस वीडियो में हम कोई छोटा मोटा टॉपिक नहीं बल्कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने वाले, वो है palayan veg यानी कि Escape Velocity, ठीक है। और ये प्यारे बच्चों क्लास 11 एग्जाम के लिए प्यारे बच्चों बहुत ही ज़्यादा वेरी इंपॉर्टेंट। हम इसे क्यों लिख रहे हैं क्योंकि यार कई बार हर साल एग्जाम में ये पूछा जाता है 4 से 5 नंबर का, ठीक है। और बात करें इसका व्यंजक, जी हाँ कई बच्चे डिस्टर्ब हमेशा रहते हैं इसके व्यंजक को लेकर, कई बच्चों को हार्ड लगता है यार व्यंजक निकालना। Don't worry, इसका व्यंजक निकालना हम आपके लिए इस वीडियो में बहुत ही इजी बना देने वाले हैं, आप खुद देखने वाले हैं। वेग क्या होता है, Escape Velocity क्या होता है, इसका पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट आज आपके दिमाग में फिट हो जाने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, लास्ट तक वीडियो पसंद आए ना तो एक लाइक भी कर देना, और नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि आप हमारे दिल के साथ जुड़ जाओ, ठीक है। चलिए तो बिना टाइम वेस्ट करते अपने आज की इस महत्वपूर्ण वीडियो को आप स्टार्ट कर देते हैं। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर यहाँ पर जो palayan veg है इसको इंग्लिश में Escape Velocity बोलते हैं, इसलिए इसे क्या लिखा जाता है, वी ई से हम क्या करते हैं, डिनोट करते हैं, किससे, वी ई से। ई का मतलब है Escape Velocity, ठीक। तो प्यारे बच्चों हम बचपन में खूब बॉल उछालते हैं, हवा में बॉल उछालते हैं लेकिन वापस हमारे हाथ में आ जाता है, फिर उछालते हैं लेकिन वापस हवा में आ जाता है। प्यारे बच्चों कैच कैच तो आपने खेला ही होगा, हर बार बॉल आपके हाथ में ही आ जाती है, आसमान में जाती है लेकिन हाथ में आ जाती है। लेकिन हम आपसे कहें कि यार बॉल को इतनी तेज फेंको, बॉल को इतनी तेज आसमान में फेंको कि यार वो नीचे आए ही नहीं, यानी कि ऊपर का ऊपर ही चली जाए। प्यारे बच्चों ऐसे वेलोसिटी को, ऐसे वेग को ये हम palayan veg कहते हैं, जिस वेग से आप किसी भी वस्तु को, पदार्थ को आप ऊपर फेंको ना तो वो वापस दोस्तों आ ही ना, वो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र से बाहर चली जाए। प्यारे बच्चों उसी को ही हम क्या बोलते हैं ना, palayan veg कहते हैं सिंपली, ठीक है। और इसका इंपॉर्टेंस तो बहुत ज़्यादा है प्यारे बच्चों, रॉकेट वगैरह हो गया, सैटेलाइट हो गया ना, जो उपग्रह होते हैं वह इसी वेलोसिटी से फेंके जाते हैं ताकि वो क्या करे, गुरुत्वाकर्षण से बाहर निकल जाए और पृथ्वी के चारों ओर सैटेलाइट इस तरह घूमते रहे, ठीक है। सैटेलाइट को भी, रॉकेट को भी इसी वेग से ऊपर फेंका जाता है, ध्यान रहे बात, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात हमने आपको बताई। चलिए तो अब बात आई कि यार palayan veg समझ लिया, लेकिन इसका व्यंजक हम कैसे निकालें, don't worry, इसको भी हम आपको समझाते हैं प्यारे बच्चों बहुत ही आसान तरीके से, ठीक है। चलिए मान लेते हैं प्यारे बच्चों एक हमारा क्या है प्यारे बच्चों, धरती है, हमारी माता, हमारी धरती माता। लिख दीजिए कमेंट में भारत माता की जय, देखते हैं कितने बच्चे लिखते हैं यहाँ पर कमेंट्स में, ठीक है। यहाँ पर मान लीजिए हमारी धरती माँ के ऊपर क्या है दोस्तों, यहाँ पर एक दोस्तों वस्तु रखी हुई है जिसका मास मान लेते हैं क्या है, एम है मास, कितना मास है इसका, मान लेते हैं एम मास का एक वस्तु है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों हमने क्या किया, इसको एक वेलोसिटी से क्या किया, ऊपर की ओर फेंका, एक वेलोसिटी हमने दी, इसके वेलोसिटी मान लेते हैं palayan veg हमने इसको फेंका, और इतना palayan veg आप सभी को मालूम है, इतना तेजी से ये जाएगा वस्तु आसमान में, ये गुरुत्वाकर्षण से जो ये ग्रेविटेशन, इस गुरुत्वाकर्षण का क्षेत्र है ना, इससे भी बाहर दोस्तों ये चला जाएगा, बोले तो स्पेस में ये चला जाएगा प्यारे बच्चों। इतना हमारा वस्तु ए बिंदु पर है, ए बिंदु पर, धरती पर, स्पेस में जाने के बाद दोस्तों ये वन, ये किसी और ही बिंदु पर पहुंच जाएगा, बिंदु नंबर बी, ठीक है। एक पहले कहाँ पर है, ए बिंदु पर था, हमने palayan veg से फेंका तो ये स्पेस में चला गया, अंतरिक्ष में चला गया, गुरुत्वाकर्षण से बाहर निकल गया, बिंदु नंबर बी पर पहुंच गया, ठीक है। चलिए तो हम यहाँ पर दोस्तों दो बिंदु पर ऊर्जा संरक्षण का नियम लगाएंगे, फिर आपका वेलोसिटी जो है palayan veg बहुत ही चुटकियों में निकल कर आ जाने वाला है। देखते चलिए, कहीं भी आपको ऐसा दोस्तों नहीं मिलेगा डेरिवेशन जो हम आपको बताने वाले, बहुत ही आसान। तो सबसे पहले दोस्तों हम देखेंगे यहाँ पर प्रारंभ में, स्टार्टिंग में, प्रारंभ में, प्रारंभ में बिंदु ए पर पैचो, जब प्रारंभ में था बिंदु ए पर था तो इसके पास दोस्तों दो तरह की ऊर्जा होगी, एक होगा हमारा दोस्तों स्थितिज ऊर्जा, एक होगी उसके पास गतिज ऊर्जा। अब गतिज ऊर्जा हम पहले लिखते हैं, पहले हम लिखते हैं गतिज ऊर्जा, ठीक है। अब गतिज ऊर्जा तो आपका आता है ना लिखने, हाफ एम वी स्क्वायर होता है, सबको पता है सर। यहाँ पर लिख देंगे हाफ मास से एम और वेलोसिटी क्या है वी ई, वी ई, तो वी ई का स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमने गतिज ऊर्जा लिख दी प्यारे बच्चों, ठीक है। उसके बाद हम लिखेंगे प्यारे बच्चों स्थितिज ऊर्जा, क्या लिखेंगे हम, और गुरुत्वीय, और इसी स्थितिज ऊर्जा को ना प्यारे बच्चों गुरुत्वाकर्षण में जब हम देखते हैं, जब गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र में हम स्थितिज ऊर्जा निकालते हैं तो इस, कई बार इसको हम लिख देते हैं गुरुत्वीय स्थिति ऊर्जा, ठीक है। तो आप इसको गुरुत्वीय स्थिति ऊर्जा भी लिख सकते हो, स्थिति ऊर्जा ना लिखने के बजाय भी। तो क्या होता है इसका मान, इसका मान होता है दोस्तों पृथ्वी का मास अगर कैपिटल एम है तो गुरुत्वीय स्थिति ऊर्जा दोस्तों माइनस में होती है, हमेशा से याद तक होती है, माइनस का G capital M small M upon में दोस्तों इनके बीच की दूरी भाई, यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना दूरी है, आर है, तो बटे में आर लिखते हैं सिंपली, ठीक है। तो यहाँ पर प्रारंभ में दोस्तों बिंदु नंबर ए पर दोस्तों इसके पास गति ऊर्जा ये है, स्थिति ऊर्जा ये है बच्चों, ठीक है। चलिए अब हम आते हैं अंतिम में, यानी कि अंतिम स्थिति में कि बिंदु नंबर बी पर इसके पास स्थिति ऊर्जा क्या होगी, गतिज ऊर्जा क्या होगी, दोनों चीजें हम लिखेंगे पर बच्चों, ठीक है। अब चलिए अब मेन खेल स्टार्ट होता है बिंदु नंबर बी पर। जैसे ही हमने वी इसकी इसको इतना वेलोसिटी दिया तो ये वस्तु अंतरिक्ष में जाएगी, तो अंतरिक्ष में जाने के बाद दोस्तों इसका जो वेलोसिटी होगा ना, वेलोसिटी हो जाएगा ना जीरो। क्यों? क्योंकि भाई इतना वेलोसिटी दिया तो भाई धीरे धीरे इसका वेलोसिटी घटते जाएगा, घटते जाएगा, घटते जाएगा, घटते जाएगा। जैसे ये गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र से बाहर निकलेगा, जैसे ही गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र से बाहर निकलेगा ना तो दोस्तों इसका वेलोसिटी पूरा पूरा घट घट कर जीरो हो जाएगा। ओके, बिंदु नंबर बी पर दोस्तों वेलोसिटी जीरो हो जाने के कारण जो गतिज ऊर्जा है यानी कि काइनेटिक एनर्जी वो आपका जीरो हो जाने वाला है सिंपली, ठीक है। अब बात करें दोस्तों स्थितिज ऊर्जा की, ये तो आप वही लिखोगे फॉर्मूले के हिसाब से, माइनस का G capital M small M बटे में दूरी। अब दूरी कितना लिखोगे पर बच्चों, देखो ये स्मॉल दूरी प्रारंभ में था, लेकिन जब देखो ये अंतरिक्ष में चला गया भाई, अंतरिक्ष को कितना दूर होता है दोस्तों, धरती से कितना दूर होता है भाई, आप अंतरिक्ष को कभी देख पाते हो नीचे से? नहीं देख पाते, क्योंकि यार वो बहुत ही दूर होता है, इसलिए दोस्तों इसकी दूरी को हम इंफिनिटी मान लेते हैं। और जैसा ही कोई इंफिनिटी वाला दोस्तों, इंफिनिटी जैसा ही नीचे आ जाता है, इंफिनिटी का मतलब कि बहुत बड़ी संख्या, बहुत बड़ी दूरी जो आप सोच सकते हो पर बच्चों, जब वो दूरी आप ले लोगे ना यहाँ पर, तो ये दोस्तों इतना समझ सकते हो कि ये पूरा का पूरा जो वैल्यू है ना वो भी जीरो हो जाएगा, यानी गतिज ऊर्जा भी जीरो, गुरुत्वीय स्थिति भी ऊर्जा भी जीरो, बिंदु नंबर बी पर बच्चों, ठीक है। तो आप दोनों प्रारंभिक स्थिति बिल्कुल आसान तरीके से, कोई भी डिफिकल्ट नहीं है। प्रारंभ में लिखोगे गतिज ऊर्जा स्थिति ऊर्जा, अंतिम में लिखोगे स्थिति ऊर्जा गतिज ऊर्जा, फिर लास्ट में आपको लिख देना है बच्चों एग्जाम में ऊर्जा संरक्षण के नियम से ऊर्जा एवं अंतिम ऊर्जा हमेशा बराबर होती है, यानी कि ऊर्जा का कभी क्षय होता ही नहीं, जो शुरू में है वही अंतिम में भी ऊर्जा होती है। यही ऊर्जा संरक्षण का नियम कहता है। यानी कि प्रारंभ में ऊर्जा क्या थी हमारे पास, एक गतिज ऊर्जा थी जो कि हाथ क्या था ये था, एक स्थिति ऊर्जा थी जो ये था। तो दोनों को आप लिख दोगे, पहले हाफ एम वी ई का स्क्वायर, फिर माइनस का जी कैपिटल में स्मॉल एम अपॉन में आर, दोनों को यहाँ पर आप लिख दीजिए प्यारे बच्चों, ठीक है। तो लिखते हैं यहाँ पर पहले हाफ है एम वी ई का स्क्वायर, फिर माइनस के G capital M small M upon में आर, ठीक है। ये हो गया प्रारंभ में। अब अंतिम में बात करें तो अंतिम में तो सब जीरो था, तो अंतिम में जीरो लिख दोगे प्यारे बच्चों, ठीक है। इसके बाद इसको सॉल्व करेंगे, यहाँ पर आपको दोस्तों देखोगे ये चीज इधर इधर इस, इस साइड आएगा तो ये माइनस से प्लस हो जाएगा, तो सिंपली हाफ एम वी ई का स्क्वायर बराबर हो जाएगा आपका दोस्तों G capital M small M upon में आर के, ठीक है। चलिए तो ये चीज बना बच्चों, इसी को सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ पर आप एक चीज देख पा रहे हो, जो स्मॉल एम है यहाँ पर भी स्मॉल एम है, ये कट चुका है आपस में, कट गया ना, कोई दिक्कत। बस हमें क्या चाहिए, वी ई का मान चाहिए, तो भाई दो को इधर गुणा कर दो, दो को इधर गुणा कर दो। जैसे ही हम दो को इधर गुणा करेंगे प्यारे बच्चों तो वी ई का स्क्वायर आपका क्या बनेगा, two G capital M upon में दोस्तों आर, ये बना, ठीक है। अब वी ई का मान हमें चाहिए, तो प्यारे बच्चों यहाँ से वी ई का मान आपका सिंपली आ जाएगा रूट में टू जी एम अपॉन में आर प्यारे बच्चों। और इसी को ना एग्जाम में आप इस तरह भी लिख सकते हो, टू इस जी रेडियस ऑफ अर्थ, ठीक है। ये क्या है, रेडियस ऑफ अर्थ ही है, इस तरह भी आप लिख सकते हो, ठीक है प्यारे बच्चों। तो ये हो गया आपका Escape Velocity का व्यंजक, और इसी को आप इस तरह भी लिख सकते हो, इतना भी लिख देते हो तो आपका दोस्तों कहीं भी गलत नहीं माना जाएगा, ठीक है। तो चलिए, तो ये हमने देख लिया बच्चों कैसे डेरिवेशन है। एक बार हम रिवाइज कराते ताकि आप दिमाग में बैठ जाए। सबसे पहले तो क्या करोगे, मानोगे कि यार एक हमारा छोटा सा मास था, इसको हमने इसके palayan veg से फेंका और ये क्या किया, अंतरिक्ष में चला गया बिंदु नंबर बी पर। तो हम क्या करेंगे, बिंदु नंबर ए, बिंदु नंबर बी, दोनों पर हम क्या करेंगे, ऊर्जा, पहले ऊर्जा देखेंगे कौन कौन सी ऊर्जा है। बिंदु नंबर ए पर इसके पास स्थितिज ऊर्जा होगी एवं गतिज ऊर्जा होगी, दोनों ऊर्जा होगी। तो गतिज ऊर्जा हमने लिख दिया क्या, हाफ एम वी ई का स्क्वायर, एवं गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा हमने लिख दी पर जो माइनस का capital M small M, capital M जो हमारा अर्थ का मास है, स्मॉल एम वस्तु का मास है, इन दोनों गुणनफल बटे में आर। उसके बाद हमने दोस्तों बिंदु नंबर बी पर ऊर्जा लिखी गतिज ऊर्जा जो कि जीरो था, गुरुत्वीय स्थित ऊर्जा लिखी, ये भी दोस्तों जीरो हो गया क्योंकि दूरी बहुत ज़्यादा थी।
फिर ऊर्जा संरक्षण के नियम से दोनों ऊर्जा को बराबर कर दिया तो फिर बच्चों काट कुटाकर हमारा लास्ट में वीई यानी कि पलायन वेग का व्यंजक यहाँ पर ये निकल कर आ गया और इसी को हम दोस्तों अंडर रूट में two G radius of earth भी लिख सकते हैं बच्चों, ठीक है। और जिसका पलायन वेग है ना प्यारे बच्चों, यहाँ पर जी का मान जैसे ही हम रखते हैं nine point eight radius of earth प्यारे बच्चों आपका वही होता है सिंपली लगभग चौंसठ सौ किलोमीटर कुछ होता है रेडियस ऑफ अर्थ, ठीक है। इन दोनों वैल्यू हम यहाँ पर रखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका Escape Velocity इतना निकल कर आता है एग्जाम में, ठीक है। तो प्यारे बच्चों ये है हमने पूरा आपको palayan veg के बारे में समझाया इस वीडियो में, डेरिवेशन बताया आपको अच्छी तरीके से समझाया palayan veg kya hai. अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करिएगा और जो अपने दोस्तों स्टूडेंट को दोस्तों को भी ये वीडियो जरूर से जरूर शेयर करिएगा ताकि वो भी इस वीडियो का फायदा उठा सकें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाए, क्योंकि हमने अगर आपसे एक बार हाथ मिला लिया ना तो आपका हम साथ एग्जाम तक छोड़ने नहीं वाले। तो सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़े। मिलेंगे आपसे एक नेक्स्ट धमाकेदार वीडियो के साथ। तब तक किसी भी टॉपिक में डाउट हो तो आप कमेंट में बता सकते हो, सर इसमें डाउट है तो हम आपका उस टॉपिक क्लियर कर देंगे वीडियो के माध्यम से। प्यारे बच्चों तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक हंसते रहे, खुश रहे, पढ़ते रहे, आगे बढ़ते रहे। आपके एग्जाम के लिए मेरी तरफ से आप सभी को बेस्ट ऑफ लक।